Hi, good morning all of you. आज अगेन हम आपको कंप्यूटर के बारे में बताएंगे। आप लोग को सभी इस वीडियो में आपका स्वागत है। एक पहला क्वेश्चन आपके सामने ये आता है कि एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक उपकरण जो डेटा को प्रोसेस करता है और उसे सूचना में परिवर्तित कर देता है, तो राइट आंसर इसका रहेगा, आप लोग सब जानते हो, और वो है क्या नाम है, कंप्यूटर। कंप्यूटर जो होता है वो क्या करता है, डेटा को प्रोसेस करता है और सूचना में परिवर्तित यानी इंफॉर्मेशन में क्या कर देता है, बदल देता है। याद रखना है। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का, शुक्रिया है। और चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपके सामने कि कंप्यूटर डेटा का एक प्रतिनिधित्व मूल्य के नियंत्रण टर्म्स के लिए वेरिएबल पॉइंट के रूप में कार्य करता है। ऐसे कौन से डिवाइस है जो डिजिटल को है वो परिवर्तन कर देता है? तो इसका राइट आंसर रहेगा, वो आप लोग सब जानते हो, डिजिटल। डिजिटल कंप्यूटर एक ऐसी डिवाइस होती है जो इंफॉर्मेशन को डिजिटल में परिवर्तन कर देता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आता है कि एक ऐसा नेटवर्क, एक ही नेटवर्क की केंद्रीय संरचना जो नेटवर्क को अन्य भागों से जोड़ा रखता है, बैकबोन। ध्यान रखना, एक ऐसा बैकबोन होता है जो अन्य, यहाँ पे एक बैकबोन होता है जो सभी जो नेटवर्कों को क्या कर सकता है, जोड़े रख सकता है। याद रखना आप लोगों को। ठीक है, प्रोटोकॉल क्या होता है? प्रोटोकॉल होता है Internet के ऊपर, Internet के ऊपर जो भी नियम कायदे कानून बनते हैं उसको हम प्रोटोकॉल के नाम से जानते हैं। याद रखना, बहुत बार एग्जाम में आया वो क्वेश्चन है। सर्वर क्या कहते हैं, सर्वर किसे कहते हैं? सर्वर क्या करता है कि एक मेन कंप्यूटर होता है और इनमें कई कंप्यूटर आपस में जोड़े जाते हैं। और जो मेन कंप्यूटर होता है उसको हम सर्वर कहते हैं, और ये जो छोटे-छोटे आपस में जोड़े जाते हैं इसको हम क्लाइंट के रूप से जानते हैं। इतने याद रखना आप लोगों को, ठीक है। तो सभी की इंफॉर्मेशन को रखता है वो क्या कहलाता है, सर्वर कहलाता है। और सभी इंफॉर्मेशन देते हैं वो क्लाइंट कहलाते हैं। किसको देते हैं? सर्वर को इंफॉर्मेशन देते हैं। याद रखना आप लोगों को, बहुत बड़े एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आता है कि एक वेब पेज में एक शब्द जो क्लिक किया हुआ जाता है उसे अन्य डॉक्यूमेंट खुल जाता है। याद रखना, जब आपके पास कोई डॉक्यूमेंट है और उस पे इस पे कहीं पर भी आप क्लिक करते हो नया डॉक्यूमेंट खुल जाता है, तो वो किसके माध्यम से खुलता है? हाइपरलिंक के माध्यम से खुल जाता है। हाइपरलिंक का अर्थ होता है कि दो फाइलों को आपस में जोड़ने को हाइपरलिंक कहते हैं। ठीक है, यूआरएल किसे कहते हैं? यूआरएल जो होता है उसका पूरा नाम बहुत बार एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, ध्यान रखना कि यूआरएल किसे कहा जाता है। यूआरएल जो होता है आप लोग सब जानते हो, ठीक है ना। यूआरएल किसे कहते हैं?
कि जब यूआरएल का पूरा नाम यूनिफॉर्म रिसोर्सेज लोकेटर, इसका पूरा नाम होता है यूनिफॉर्म रिसोर्सेज लोकेटर होता है, ध्यान रखना। और ये क्या काम करता है, वेब किसी भी वेबसाइट का फुल एड्रेस यूआरएल कहलाता है। जैसे हमने क्या किया, W W dot Google dot com लिखा, तो ये क्या है, ये एक यूआरएल है कंप्यूटर का, जो सभी इन्फॉर्मेशन को क्या करता है, दिखाता है इसके अंदर, याद रखना आप लोगों को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि किसी स्क्रीन पर लिखे लिखने के लिए टैबलेट पीसी द्वारा उपयोग में ली जाती है, उसे हम, वो जो स्टिक होती है उसे हम क्या कहते हैं, इसके बारे में हमने पूछा है, तो इसे क्या हम कहते हैं, स्टाइलिश के इसके नाम से जानते हैं। याद रखना, जो स्टिक होती है जिसे हम आसानी से किसी भी शब्द को लिखा जा सकता है, ठीक है, याद रखना आप लोगों को। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आता है कि floppy drive, hard drive, tape drive और डेटा रीड करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, तो वो जो है वो मैग्नेट का यूज़ किया जाता है। डेटा को स्टोर कर, इनको यूज़ करने के लिए जितने भी फ्लॉपी डिस्क, हार्ड डिस्क में जो डेटा होते हैं उसको यूज़ करने के लिए, जो रीड करने के लिए जिस डिवाइस का यूज़ करते हैं उसे मैग्नेट के नाम से जानते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आता है कि कंप्यूटर डेटा को स्टोर करना तथा गणना करने के लिए कौन से नंबर सिस्टम का प्रयोग किया जाता है, तो वो जो आप लोग सब जानते हो वो है बाइनरी नंबर सिस्टम। कंप्यूटर जो है वो मशीनी भाषा को समझता है, याद रखना मशीनी एक लोअर लैंग्वेज है, ठीक है, और वो ज़ीरो और वन पे कार्य करती है, इतना भी आपको याद रखना है, ठीक है। और उसे हम ज़ीरो और वन पे कार्य करते हैं उसे हम बाइनरी कहते हैं, और बाइनरी का बेस कोड भी टू होता है, यानी ज़ीरो और वन टू होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आता है कि डी बी एम एस जो है डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, इसका पूरा नाम होता है, याद रखना डी बी एम एस का पूरा नाम होता है डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। जानकारी का उपयोग करने से पहले जानकारी का उपयोग में डेटा को संग्रहित कहाँ पे किया जाता है, तो उसमें जो डेटा स्टोर होते हैं वो पहले से स्टोर जो संग्रहित कहाँ किया जाता है, ये इसके बारे में पूछा गया है, ठीक है। तो फाइल मैनेजमेंट के अंदर होता है, कहाँ पर होता है, फाइल मैनेजमेंट के अंदर वो फाइलें होती है ऑलरेडी सेव पहले से ही। नेक्स्ट क्वेश्चन ये आता है कि एक स्क्रीन पर प्रदर्शित पिक्सल की संख्या के स्क्रीन के रूप में दिखाई जाती है, यानी सेट ऑफ पिक्सल, ठीक है ना। पिक्सल जो पिक्सल का समूह होता है उसको हम रेजुलेशन कहते हैं, याद रखना बहुत बार एग्जाम में आया हुआ है कि रेजुलेशन किसे कहते हैं। पिक्सल के समूह को हम रेजुलेशन कहते हैं। और रेजुलेशन किसे कहते हैं, जब भी जो पहले मॉनिटर आते थे बड़े-बड़े और उनके जो मॉनिटर के ऊपर जो डॉट डॉट छोड़े जाते थे उसको हम पिक्सल कहते थे, और उसके कई गुण हो जाते थे तो उसे हम रेजुलेशन के नाम से जानते थे, याद रखना आप लोगों को।
नेक्स्ट क्वेश्चन ये आता है कि निम्न में से कौन सा Internet मानक प्रोटोकॉल है, यानी Internet का प्रयोग किया जाता है, Internet का यूज सबसे ज़्यादा जो है वो मानक जो है वो कौन सा प्रयोग किया जाता है, टीसीपी आईपी किया जाता है। टीसीपी यानी ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, आईपी यानी Internet प्रोटोकॉल। ये दोनों आपको एग्जाम में आया हुआ है। टीसीपी का पूरा नाम क्या होता है और आईपी का पूरा नाम है क्या होता है, ठीक है ना। ओएसआई में कितने लेयर होती है? ओएसआई के अंदर सेवन लेयर होती है, याद रखना सेवन परतें होती है। सबसे पहले कौन सी आती है? फिजिकल लेयर, उसके बाद में डेटा लिंक लेयर, उसके बाद में नेटवर्क लेयर, ठीक है ना, उसके बाद में ट्रांसफ़र लेयर, ठीक है ना। ट्रांसफ़र लेयर के बाद में कौन सी आती है? सेशन लेयर, सेशन लेयर के बाद में कौन सी आती है? प्रेजेंटेशन लेयर, और फिर एप्लीकेशन लेयर, ठीक है ना। ये एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात लेयर होती है, याद रखना है। ओएसआई का ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन इसका पूरा नाम होता है। जब भी ये Internet के द्वारा जब हम एक कंप्यूटर से और दूसरे कंप्यूटर में डेटा भेजते हैं तो वो सेवन लेयर को क्रॉस करते हुए दूसरे कंप्यूटर पे जाती है, ठीक है ना, याद रखना है। और आपसे एग्जाम में पूछा भी जाता है कि पहली लेयर और लास्ट लेयर का क्या नाम होता है, पर फिजिकल लेयर होती है पहली और लास्ट होती है एप्लीकेशन लेयर होती है, जिससे यूजर आसानी से कार्य करता रहता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन ये आपके सामने आता है कि यूडीपी ट्रांस और टीसीपी को आईपी मॉडल में कौन से लेयर में काम किया जाता है, ये आपसे पूछा गया है, ठीक है ना। तो वो ट्रांसफ़र लेयर होती है, इसका राइट आंसर लगाना है, ट्रांसफ़र लेयर होती है। तो दोस्तों मैंने आज आपको दोबारा से कंप्यूटर के क्वेश्चंस बताए हैं, आप लोग सभी ये क्वेश्चंस देखिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा, लाइक भी कर दीजिएगा। शुक्रिया है, आपके कारण ही नए नए वीडियो बनते रहेंगे। और इस बेल की घंटी प्लीज़ दबा दीजिएगा ताकि नए जो क्वेश्चन आने, नोटिफिकेशन आने पे आपको सूचना पता चलता रहेगा। धन्यवाद।